अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अखंड मंथन। आज के इस विशेष अंक में हम बात करेंगे भारत की आर्थिक स्थिति 19 अक्टूबर 2024 को कैसी रहने वाली है, और ये जो विशेष वेब सीरीज है ये भी हम इसीलिए आरंभ कर रहे हैं ताकि बहुत सारे दर्शक जो हमसे ये जानना चाहते थे कि प्रतिदिन वित्तीय स्थिति कैसी रहने वाली, इस पर भी कोई गणना प्रस्तुत करें, तो ये आर्थिक स्थिति का भविष्य विश्लेषण हम आज से आरंभ करने जा रहे हैं। और इस गणना के लिए हमने भारत की कुंडली 15 अगस्त 1947, स्थान नई दिल्ली और समय 12 बजे एएम का लिया है और उसी दिन के ग्रहों और नक्षत्रों की स्थिति का हम ध्यानपूर्वक अध्ययन करके आपको निष्कर्ष स्वरूप कुछ परिणाम बताने जा रहे हैं। कुंडली के प्रमुख ग्रह बिंदु जैसे गोचर में बृहस्पति, शनि, राहु, केतु और अन्य महत्वपूर्ण ग्रहों की चाल आर्थिक मुद्दों को प्रभावित कर सकते हैं। आइए अब आपको भारत की आर्थिक स्थिति का ज्योतिषीय विश्लेषण जो है वो विस्तार से करके समझाते हैं। भारत की कुंडली वृषभ लग्न और कर्क राशि की है। ये बताता है कि भारत की स्थिरता और सुरक्षा पर हमेशा से ध्यान केंद्रित रहा है, लेकिन चंद्रमा का प्रभाव व्यापार, कृषि और जन भावनाओं पर भी बहुत प्रभाव डालता है। 19 अक्टूबर को ग्रहों की स्थिति से आर्थिक स्थिति में कुछ उतार चढ़ाव के संकेत देखने को मिल रहे हैं। शनि का कुंभ राशि में गोचर भारत की कुंडली के 10वें भाव से हो रहा है, जो कार्य, व्यवसाय और सरकारी नीतियों से संबंधित है। शनि का प्रभाव लंबी अवधि के लिए स्थिरता और धैर्य की मांग कर रहा है। इसका अर्थ यह हो सकता है कि भारत में आर्थिक नीतियों में दीर्घकालिक बदलाव के कुछ संकेत मिल सकते हैं और आर्थिक सुधारों को लागू करने के लिए इस समय एक नया प्रयास भी किया जा सकता है। इससे आर्थिक विकास की गति धीमी रह सकती है, लेकिन धीरे-धीरे ये ठोस बनता जाएगा। नई नीतियों और योजनाओं का लाभ दीर्घकाल में देखने को मिलने वाला है। राहु का मेष राशि में गोचर और केतु का तुला राशि में प्रभाव भारत की कुंडली के 12वें और छठे भाव को प्रभावित करता है, जो विदेशों से जुड़े मामले और आर्थिक घाटे को दिखाता है। इस गोचर से व्यापारिक साझेदारी और विदेशी निवेश से जुड़े मामलों में कुछ अस्थिरता या अप्रत्याशित घटनाएं देखने को मिल सकती हैं। राहु का प्रभाव विदेशी व्यापार में अनिश्चितता बढ़ा सकता है, विशेषकर आयात निर्यात के मामले में। साथ ही ये शेयर बाजार में अचानक उतार चढ़ाव का भी संकेत दे रहा है, जिससे निवेशकों को सतर्क रहना होगा। केतु का प्रभाव वित्तीय क्षेत्र में अस्थिरता और नीतियों का अचानक इसमें बदलाव का एक संकेत दे रहा है, जो सरकारी बजट या वित्तीय योजनाओं को प्रभावित कर सकता है। 19 अक्टूबर 2024 में अगर बृहस्पति और राहु की युति की बात करें तो बृहस्पति और राहु का मेष राशि में गोचर भारत की कुंडली के बारहवें भाव में हो रहा है, जो विदेशी खर्चों से जुड़े विदेशी व्यापार और निवेश को प्रभावित करता है। बृहस्पति का प्रभाव आर्थिक लाभ का संकेत दे रहा है, लेकिन राहु के साथ युति होने से अनिश्चितता और अप्रत्याशित घटनाएँ बढ़ सकती हैं। इसका प्रभाव विदेशी निवेश, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार और भारत की वित्तीय स्थिति पर पड़ सकता है। कुछ निवेशक इस समय सतर्क हो सकते हैं और विदेशी निवेश से जुड़े निर्णयों में आपको सावधानी बरतनी होगी। सरकार द्वारा विदेशी निवेश से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लिए जा सकते हैं जो लंबी अवधि में लाभकारी हो सकते हैं, लेकिन प्रारंभिक चरण में विवादास्पद या चुनौतीपूर्ण भी हो सकते हैं ये निर्णय। सूर्य और मंगल तुला राशि में छठे भाव को प्रभावित कर रहे हैं, जो ऋण, दुश्मन और प्रतिस्पर्धा से संबंधित हैं। मंगल और सूर्य का ये गोचर इंगित करता है कि आर्थिक सुधारों और व्यापारिक प्रतिस्पर्धा को लेकर के कुछ बड़े निर्णय लिए जा सकते हैं। ये भारत के कर्ज प्रबंधन और सरकारी खर्च में सुधार की ओर भी संकेत कर रहा है। साथ ही ये गोचर कुछ नए नीतिगत कदमों की ओर भी संकेत कर रहा है, जो कृषि, बैंकिंग या कर सुधार से जुड़े हो सकते हैं। अगर शनि के कुंभ में जो गोचर है उसको देखें तो ये समय सरकार के लिए नई आर्थिक योजनाएँ और नई नीतियाँ लागू करने के लिए अच्छा समय है। विशेष रूप से तकनीकी क्षेत्र में प्रगति, उद्योगों का आधुनिकीकरण और स्वच्छ ऊर्जा से जुड़े प्रोजेक्ट्स में निवेश किया जा सकता है। यह भी संभव है कि सरकार दीर्घकालिक आर्थिक सुधारों की ओर कदम बढ़ाए, जैसे मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत योजनाओं में निवेश करे और उसको प्रोत्साहित करे। कृषि और ग्रामीण अर्थव्यवस्था की अगर बात करें तो राहु और केतु का प्रभाव कृषि क्षेत्र में भी अस्थिरता ला सकता है। किसानों को इस दौरान कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, विशेष रूप से मौसम और कृषि उत्पादों की कीमतों को लेकर के। यद्यपि बृहस्पति का आंशिक रूप से सकारात्मक प्रभाव ये संकेत देता है कि सरकार कृषि क्षेत्र के लिए नई योजनाएँ या समर्थन की घोषणा कर सकती है, जिससे ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सहारा मिल सकता है। भारत की कुंडली के बारहवें या छठे भाव को प्रभावित करने वाले अगर राहु और केतु की स्थिति को देखें तो इसका जो वैश्विक आर्थिक संकट है उस पर भारत की अर्थव्यवस्था पर बड़ा असर पड़ सकता है। भारत को अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, विशेषकर यूरोप और अमेरिका के साथ व्यापारिक संबंधों में सतर्कता बरतने की आवश्यकता होगी। कच्चे तेल और अन्य आयातित वस्तुओं की कीमतों में उतार चढ़ाव से भारत की अर्थव्यवस्था प्रभावित हो सकती है। साथ ही डॉलर के अनुपात में रुपए की कीमत में गिरावट की संभावना भी दिख रही है, जिससे कि विदेशी व्यापारियों और निवेशकों के लिए एक चुनौती उत्पन्न हो सकती है। अगर शेयर बाजार और वित्तीय क्षेत्र की बात करें तो राहु और बृहस्पति की युति का जो प्रभाव है वो जो है शेयर बाजार में अस्थिरता की ओर संकेत कर रहा है। इस समय निवेशकों को सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि अचानक से बाजार में बड़ी गिरावट या बढ़त भी देखने को मिल सकती है। वित्तीय बाजारों में अनिश्चितता के बाद भी बृहस्पति के प्रभाव से दीर्घकालिक निवेश लाभदायक हो सकते हैं, विशेषकर टेक्नोलॉजी और फार्मास्यूटिकल के क्षेत्र में।
कुल मिलाकर के निष्कर्ष स्वरूप 19 अक्टूबर 2024 को ग्रहों की स्थिति के आधार पर भारत की आर्थिक स्थिति में कुछ अस्थिरता और अनिश्चितता का वातावरण देखने को मिल सकता है। विदेशी निवेश, व्यापार और आर्थिक नीतियों में बदलाव संभव है, जबकि सरकार दीर्घकालिक सुधारों की दिशा में एक बड़ा कदम बढ़ा सकती है। कृषि क्षेत्र और शेयर बाजार में उतार चढ़ाव भी देखने को मिल सकते हैं और वैश्विक आर्थिक संकट का असर भारत पर भी पड़ सकता है। तो दर्शकों, ये था भारत को लेकर के हमारा आर्थिक ज्योतिषी विश्लेषण और इसके आधार पर हमने आपको बताया है कि 19 अक्टूबर 2024 को क्या-क्या हो सकता है आर्थिक क्षेत्र में। आपको हमारा ये प्रयास कैसा लगा, आप अपनी राय हमारे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। इसके अलावा आप अपनी राय हमारे व्हाट्सएप नंबर सात नौ शून्य पाँच चार एक चार नौ छः पाँच पर भी दे सकते हैं। तो आज के अंक में बस इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में, तब तक के लिए हमें अनुमति दें। धन्यवाद, नमस्कार।